हां तो बच्चो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं कार्बन आयंड एट्स कंपाउंड बच्चो यह जो वेडियो है इस्पेसली 10th क्लास के स्टुडेंट के लिए है क्योंकि हमारे 10th क्लास के स्टुडेंट ऐसे भी कुछ है जिसको थोड़ा सा कौन सक्ट नहीं क्लिया है इस परिशान आते हैं और गयनिक कंपाउंड की का आयूट्यसी नॉमेंट लेशर उनको नहीं सब्च में आता है तो आप अगर कारवन एंड इस कंपाउंड से परिशान है इसके पुश्चन आप नहीं कर पार रहे हो तो आपको इस वीडियो को जितना मतलब लगे यह 25-30 मिर् उसको आप कांटीनू देखिएगा और इसके पुश्चन को अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आसानी से आप कर सकते हो बहुत ही आसान चैक्टर है और बहुत मैं इस इजी वे में आपको समझाओंगा तो कारवन एंड के संबाउंड का जो फर्स टॉपिक मैं आज यहां ड़ा इसटार्ड करने वाला हूं, आयू बसिन नामें नेचाल हो आप और गैनिक कमपाउंग तो देखिएगा और यू इसए या आयूद यूद पयक नेमिंग नेमिंग आप और गैनिक कमपाउंगूंग कि आई उपाइक नेमी आप और रेनिक कंपाउंड देखें बच्छों और गैनिक कंपाउंड मलब ऐसा कमाउंड जिसमें कार्बन हाइड्रोजन का होना तुमस्ट है इसके साथ नाइड्रोजन आक्सिजन सल्फर अधर एलिमेंट हो सकते हैं मलब कार्बन हाइड्रोजन के साथ अगार अधर संटहरों महिए और घरीक तो सब्सक्राओं और कांपर्वेए तो परोगे तो देखे, आपको मैं डारेक्ट बताता हँ, थाइस कार वैसे आप स्वाव्वी करोगे। आ यू पीयसी नेब। एकपर दर फारफॉला आपको दान देना है। टू डेज़्ेंगरी प्रेफिक्स प्लस वन डेज़्ेंगरी प्रेफिक्स प्लस वाइच लूँ प्लास वान गेरी शुवरेव्ड minus 2 प्लास तूड़ेगर शॉक्ष वाइद आको ये पारगुला जाम देना है अगर आप पिस फार्मूल्रे को यार रखें हो और ये कंपोनेट जो है तूड़ेवीरी प्रेविक्स वायागुड वांधेश बदैश और तू डेगरी सबीस इनको आमको अगरुटिफाइब करना है अगर अगरुटिफाइब ही इसे आजआ में सारे कंपोनेट को अगर आप लिखोगे तो आप वायो केसी में मिलेगा तो हम लोग एकर जह पर केद इन शारे कंपोनेट को पर आपको समझना है white room फाले white room समझे white room white room क्या है white room क्या हूँगा ये जो है number half carbon atom in parent chain बताएगा में किसी भी parent chain में जितरे number half carbon atom होंगे उसे हम बोलेंगे white room बोलेंगे और छेन का मतलब होता है सबसे लॉंगेस्थ करणल चेहरे जिसके पास हूं आद जाता हो जिसके पास पनीस्नल ग्रू deh जाता हो फंक्सल ग्रूक वी आपको पता है और उसके पास डबल गॉंड-्रिबल गॉंड अगर जाता है तो उसको बोलते हैं पैरेंचे नो तो पारेंट चेन का मतलब क्या होता है उसको हो सबस्ते हैं, पारेंट चेन, पारेंट चेन, पारेंट चेन का मनलब होता है, लोंगेस्ट, लोंगेस्ट कार्बन चेन, कार्बन चेन, कार्बन चेन, पुछ है, पुछ है, पुछ है, मैक्सिमम नमबर आप, पो इसा मैंक्सनल नमबर आप फंक्सनल ग्रूप double bond triple bond अएसा long-gest carbon chain जिसके पास मैंक्सनल नमबर आप फंक्सनल ग्रूप। double bond triple bond उसी इको बोलेगे long-ize parent chain उसी को parent chain बोलेगे तो तेंग लेबल पर एक ही फंक्सल्ग्रूप को दूगा से लगा दिया तो पारेंट चैन्ट आपको यह द्मन देना है कि सबसे ज्यादा कारबन एकल होना चाहिए उसमें और उसमें फंग्षड और पुना चाहिए तो मैं हमारा होगा फायरेट इचेम अम आले के यह पाइरट चेमें वन कारण हागर है तो वाइड़ू हमेशा अपको लिखना है मैद आगर चेक निफ्ट दो कारण है तो वाइड रूथ हमेशा ल यूर, पांच कारवन है, तो आपको लिखना है, 10, ऐसे ही, अगर 6 कारवन है, तो हैक्स लिखना है, वैडूर, 7 कारवन है, तो हैक्स लिखना है, 8 कारवन है, तो आपके लिखना है, और 9 कारवन है, तो नन लिखना है, और 10 कारवन है, C10, तो देख लिखना है, 11 है, तो अन द तो सब्सक्राइब आपने पांचाना वाइड रूट वाइड रूट क्या होता है यह नमबर आप कार्ण अटम इंपारेंट चाहिए उसके बाद हम लोग देखते हैं वन दिग्री सफिक्स है तो बच्चु घ्याँ मेरा वन डिग्री सफिक्स क्या है वन डिग्री सफिक्स है नेचरा नेचरा बॉंडिंग को बताता है इट इंडीकेट नेचरा बॉंडिंग बाल लेते हैं कार्ण कार्ण की बीचने सिंगल बॉंड अगर है तो वन डिग्री सफिक्स हमेशा लिखना है एं कार्ण कार्ण अगर आदर कारबन और पुप्ल मोंड हय तो गमेरी समिख्स इतना है आई उसके बाद आपको टू डेजिभरी अफस्पिक्स तो समझता है तू डेजिद मुट्री अफस्पिक्स क्या है तू डेजिद आपको इनवी इनचर या उडे आपफ फंक्शनल ग्रूप इनडेट functional गुरूप क्या होता है functional गुरूप ऐसा एटम ये गृूप आटम ये हो सकता है जो किसी बी ओर समगेंट का कैंटों रोल्बाइटी ये इसंग वह दो मतलब अगर फंक्शनल गूरूप आप चेरिद करते हो फिसी इवर्गैनिक कंपाउंड में तो उस ओर्गैनिक कंपाउंड का केवकल प्रॉपाइटी चेरिद होता है मतलब आयसा एकन ये फ्र्लुपकर डिफाइटी प्रेयर फंक्शनल जू तो फंक्शनल गूरूप क्या होता है atom or group of atom, group of atom which, which is responsible, which is responsible for chemical property of organic compound, atom or group of atom which are responsible for chemical property of organic compound, which is functional group. We have some functional group, like if we have a function group of atom, we have a function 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 of atom, горics. हमेशा आपको याद रखना है, AHL, हमेशा क्या होंगा? AHL, अगर मैं लेते हैं CooH लगा किसी compound में, organic compound में carbon C coach है, तो उसका two degree surface हो जाएगा, O-Eachid, क्या हो जाएगा? O-Eachid, मैं लेते हैं किसी compound में carbon double bond O the score है so, अगर इसे बोलते हैं Ketone, किसे हम बोलते हैं कीटोर कमपाउंट का नाम होगा कीटोर इसको बोलते हैं कार्बाउगजिलिक ऐसेड कार्बाउग खोल तो अगर कीटोर लगा है तो अबेशा इसका तो इसकी जिसमिक्च हो जाएगा ओँछ आएसे ही LD Hide मनतला अग岩 CChaux लिखा हाँ तो उसका और LD Hide बोलेंगे और structure group का जो two degree suffix होगा अल तो इस टाइब से function group का जो हो उसका two degree suffix हाट तो याद रखता है जैसे अगर C, triple bond यादी C गुरुफ है इसको बोलते हैं साइनाइड यह compound है हमारा साइनाइड तो साइनाइड का होता है नाइट्राइल साइनाइड का two degrees होता है नाइट्राइल माल लेते हैं कोई compound है जैसे RC double bond OOR यह अगर है तो इसको बोलते है तो इसको आगर लेखेंगे तो O8 लगाते हैं O8 estimate two degrees suffix का होता है O8 होता है तो यह बच्चों आपको याद रखना पड़ेगा हमने बताया functional group functional group हमने बताया IPC name equal to two degrees prefix one degree prefix wide group one degree suffix two degree suffix wide group क्या है wide group जो है बाइन चैन्ज में प्रजेट नमबरा carbon को बतायेगा carbon की संख्या अगर जिलना हो उसके ताडिका method probude pen आप मारेंगे one degree suffix nature बाणिक को बतायेगा single bond a double bond e triple bond iron और two degree suffix type functional group को बतायेगा functional group क्या होता है किसी भी compound में जो atom या गुरूप आफ एटम उस compound के टेंपकर प्रोपाइटी के लिए दिस्कॉंसिवन गूता है उस atom आफ एटम को बोलते है functional group इतने functional group इस प्रसली आपको 10th के लेवल पर पढ़ना है बाकि 11 12 में डिटेंज में आपको परहाएद आएगा अब मैं इन तीन को combine पर कुछ example कराता हूँ देखे किसी organic compound का IPC ने छोटा भी हो सकता है किसी का जादा हो सकता है तो सबसे बड़ा जो compound का नाम होगा तो पाचो component involved हो जाएगे और कम से कम जो छोटा नाम होगा उसमें वाइं रूट और component degree suffix का ना जरूरी है जैसे कुछ एक जादपन हो लोग देखते हैं जैसे रचो मा लेटे हैं CH3 CH2 CH3 यह है इसका हमें आई किसी ने बताना है तो फस्ट आप होल हम सेलेक्ट करेंगे पाइलेट चैन तो पाइलेट चैन हमारा यही हो गया यह सबस्टे लोगेस कारण चैन यही इसके लापा कोई चैन ही नहीं बने वाला है कितने कारण है इसमें तीर कारण है तो तीर कारण अगर है तो वाइड रूट हमें हम बोलेंगे वाइड रूट इक्वल टू बोलिए प्रोब हो जाएगा और सभी कारण सिंगल मोंट से जुड़े हैं तो वाइड डिगरी सफिक्स हो जाएगा एम तो इसका आउपेसी नहीं पाले वाइड रूट लिखना है मतलब प्रोब लिखना है और प्लस एम यानि इसका आउपेसी नहीं हो जाएगा प्रोबें आसान है चलिए आगे बढ़ने आएग जैसे माल रहते हैं एक कंपाउंड है CS3, CH2, CH, OH and CH3 इस कंपाउंड का आउपेसी नहीं हमें बताना है तो हमने माल लिया कि सीधा सीधा पायरेंट चेहन है फर्स्टावाल हमें सेलेक्ट करना है पायरेंट चेहन उसके बाद हमें करना है नम्बरिंग आपके पास दो आफस्टम है आप इस साइट से करोगे कि इस साइट से करोगे जब पायरेंट सेट करोगे तो नम्बरिंग आपको दो याफस्टम मिलेगा या तो आप left hand side से करिए या तो फिरा right hand side से करिए तो आपको push side से करना है numbering इधर से function group double bone, triple bone नस्दीक आ रहा है तो इधर से करेंगे तो function group second पर आ रहा है इधर से करेंगे तो heart पर आएगा तो numbering हमें करना है इधर से 1, 2, 3 and 4 तो बच्चों क्या हो जाएगा, 4 खारवन, तो white room क्या हो जाएगा white room हो जाएगा, view और उसके बाद one degree suffix क्या है सबी सिंगल मों से चुड़े हैं, तो end उसके बाद two degree suffix क्या है two पर all, ओयक्स गूर्ट को क्या बोलते हैं, all two degree suffix तो अब इनको एक साथ combine करके मैं बोल सकता हूँ, view plus aim यानि view 10 और two, all अब वादर से इसके start पर इसलिए A, N, E, E को हमें drop करना पड़ा तो इंग्लिस में आपने पड़ा होगा, कि अगर वादर सिर्को इनको इसके पहले वादर को हम drop करेते हैं तो बच्चों, यूटूब पर आप लोग अगर इसको देख रहे हैं, तो इसको आप स्क्रीन साथ लीजिए फिर हम लोग कुछ एक्जांपल प्रैक्टिस करते हैं, और जितने एक्जांपल आप लेट के सारे आप साथ चोल कोगे, इससे आप सारे question आप सानी से कर सकते हो इसको आप स्क्रीन चांटेजिए, अन्वाज स्क्रीच को आपकर के लिके फिरागे पक्रते हैं, ओके आप लोग ने लिखिया, आप सारा आपको मतलब पुरा कभी हो गया, अब देखते हैं, लोग आगे, देखें, हमने तीनों कंपोनेंट को आपको एक आयरिकर के IPC नेम सिखाया, अब इन दोनों के बारे में भी हम समझ देते हैं, देखेंगा, वान दिगरी प्रिफेक्स का अफला केवल होगा, इफ पाइन चेंड प्रिजेंट, प्रिजेंट इन साइक्लिक रिंग, अगर पाइन चेंड साइक्लिक रिंग में है, तो आपको वन दिगरी संफिक्स के जगा पर कुछ नहीं कितना है, और अगर पाइन चेंड ओपन चेंड में है, तो आपको वन तो डिगरी प्रिफिक्स आप समझें देखिए तू डिगरी प्रिफिक्स यह हमेशा वाइट रूट के पांदे लगेगा और इसमें हमेशा सब्सिट्यूट दिखते हैं हमेशा सब्सिट्यूट और इसमेल है पारट चे अई सब्सिट्यूट का जयंसे हां जैसे मॹन ने वह वर ऐक अब यहां में CS3 लगा दिया, CH यहां में VR लगा देता हूं, यहां CS2 और सिंदा जूंच C4OH, तो यह हमारा सीधा सीधा हो गया, Parent Chain, क्या हो गया, Parent Chain, अब Parent Chain हो गया, अब यह हो गया हमारा Functional Group, यह साइड में लगा हुआ है, तो साइड चेंड, साइड चेंड में हमेशा कार् कारण कंटेनिंग साइड चैनि अगर कुई भी ग्रुप साइड में लगा हुआ आपके लेजल पर अगर अच्छो कही एक लगा है तो आपको सबस्टिवंट के जगा पर लिखना है फ्लोरो लिखना है ख्लोरो अगर कहीं CL लगा है तो आपको लिखना है ख्लोरो अगर कहीं BR लगा है तो आपको लिखना है ब्रोगो अगर कहीं I लगा है तो आपको लिखना है आईडो अगर कहीं OCH3 लगा है तो आपको लिखना है मेफोक्सी तो लिखना है मेफोक्सी अगर जाई ओ, C2H5 लगा है, तो आपको नितना है, एठाक C, इसके अलावा कोई भी सब्स्टोरेंट आपके सामने नहीं आए बाला है, अब हम बच्चों समझते हैं, साइड चेंड क्या होगा है, साइड चेंड, कैसे बनता है ये समझे, जैसे, C4, ये है मीठें, C4, ये है मीठें, अगर यहाँ से एक हाइडोजर हम निकाल दे, तो एक हाइडोजर निकालेंगें, तो A is replaced by Y या इल, तो A यहाँ से आप अडाईए, और Y जोड़ी है, तो एक हाइडोजर जब निकालोंगें, तो ये हो जाएगा, इसका एका, तो अगर ये गुरुप कहीं परेंचेन से जुड़ा है, तो इसका नाम होगा, मिठाई, नाट मिठे, क्या हो जाएगा, मिठाई, अजर कहीं लगा है, CH3, CH3, तो इसे हम बोलते हैं, इसको हम बोलेंगे, इथे, अब यहाँ से एक हाइडोजर आप निकाल दो, तो एक हाइडोजर आप निकालोंगें, तो A is replaced by YL, तो CH3, CH2, सिंगल गोल, तो इसका नाम हो जाएगा, तिखाई, तो यह सभी हो जाएगे, साइड, ऐसे मेथेन से मेथिल, एथेन से एथेन से एथिल, प्रोपेल से प्रोपिल, ऐसे आइसे आइसो प्रोपेल से आइसो प्रोपेल गूल पर एगा, तो आपने और रूल आपको कुछ कोिशयां ते रहा है, रूल नमर परस्ट, फस्टा आप आल सलेट...डावड और आपको क्रीट करना है, और नम्परेप करना है, और अब का चाल आपको और तो अर्बरेपा हो गा, नम्बरेपा का इसके बाद double bond की priority उसके बाद triple bond की priority और और सबस्टिवंट की priority देंगे और सबसे कम priority देंगे side chain की तो ये order आपको ध्यान देना है ये order कि का follow करना है जब position say निका है तो आपको सबस्टिवंट सबसे कम priority देना है side chain का जैसे हमारे सामने कुछ example है देखते हैं रुचो आपलोग बता बाते हो कि नहीं CH3 यहां मैं लगा देता हूं गया यहां CH यहां मैं लगा देता हूं PR और यहां CH यहां मैं लगा देता हूं CS3 and CS3 यह है इसका हमें आपके सिरे मताना हुआ है तो पाहले हम क्या करेंगे पायरेंट चैन सेलेक्ट करेंगे कि दा से करेंगे बताइए पायरेंट चैन यह को सिधा सिधा होगा को दो हां होगा कितने कारवन एक दो तीन चार पांस कारवन तो पांस कारवन अगर पायरेंट चैन में हाँ है तो वाइड रूट क्या होगा पैंट होगा तो चलो पैंट मैंने कि देता हूं वाइड रूट क्या वाइड रूट यहां है पैंट सभी कारवन से जुड़े है बताता है तो एक हो गया सुन्म करता है लिखो गरीण करता है तो 1 2 3 4 5 तो क्या हो जाएगा तू पर आल है वान नहीं औहीं वह तो साइक्ट्लो लिग देते हैं ऑन सब्सक्राइब तो तो इसका यह है नहीं पूला उसके आप साइब करें यहां VR लगा है तीर पर भी यार है तो 2डिग्री प्रिफिक्स को भू जाएगा 3, brongo और 4 में थाइड पोजिशन के साथ लित ना है तो इसका नाउ बच्छों बता दीजिए ères combine करके सबसे पहले लितना है 2डिग्री अंधिक प्रिक्स क्या हो जाएगा थ्रीग जो जुक्त ट्रीव और तुखकर फोर मिफाइल कि्सके बाद आपके प्रिफेक्स तो हाए नहीं प्रिफिक्स पारेंगो में थे साक्राइब है पिर आगेया वाई हूँ वैड़ोड क्या है पैं उसके बाद प्लस ए Люб य तो हम वह हम वह है तो वह हम वह करेंगे तो 2 R तो यह IPC नेम हो गया 3 वरोगो 4 रफायल पैंटाइन 2 R इस compound का IPC नेम हो गया जैसे देहां दरा बच्चों देखते हैं कितने लोग solve कर बाते हैं अगरा example आपके सामने है CH3 CH CH2 and COOH यहां लगा हुआ है CH2 CH3 CH2 और यहां से एका Response नह टादो यह बाते हैं 6 और कारवन की तो पारेंट्चेर को रहा है पारेंट्चेर्ट आपको ऐसा पात्य चनल करना है जिसके पास कावर भी जारा हो और फांक्षन ग्ट्रूप्षी रहे हैं तो एगर और सीधों क्राइबें हो कि अग्छाइब क्लin यह जाए आदे नहीं होगा तो में नहींद तो किसकी ओयक्च गुरुप है, इसकी प्रियोटी जादा आँख ए, तो यहां से हमानेंगे 1, 2, 3, 4, 5, तो सबसे पालें, 2 डिगरी प्रिफिग्स लखेंगे, 2 डिगरी प्रिफिग्स मलब सब्सक्रिवेंट या साइड चेंड, सब्सक्रिवेंट या कुछ है रही, साइड क्या क्या साइड चेंड है, यहां देखो साइड में अथाइड, यहां देखो साइड में अथाइड है, तो क्या में अथा में थाइड, 3, 4, डाई, में थाइड, यह वो गया 2 डिगरी प्रिफिग्स, वां डिगरी प्रिफिग्स बच्चों कुछ आया हा, नो, पारेंट च तो क्या दिखोंगे बच्चों पैंड उसके बाद वर्ड डेगरी सफिक्स क्या है सभी कार्ण से तो ए और टू डेगरी सफिक्स क्या है वन पर ओएक ऐसे ड़ा है तो इसका आयू कैसी देम हमें निकना हुआ है तो हम क्या करेंगे बताइए थ्री सबसे पाले टू डेगरी प्रिफिक्स थ्री फोर डाई मिर्थाइल पैंटैन पैंटैन वन ओई या पैंटैन ओई कैसी डारेक्ट आप में सकते हो जैसे अगला एक एग्जांपल आउट देखते हैं कि रिडोग सॉल कर पाएंगे देख लीगा जैसे यह है च्छ तू दबल बॉंड चैन सिंगल उपसी कि पर डबॉंड सी यह है तो आए उपे सी रेम में बताना है तो पैंट्चेइन आप यहीं को बाल होगे सिदा सिदा पाएंटैन नम्टरिक इदा से इस साइट से इधर उट्टै फे वान टू थ्री ओर इधर सिटो नहीं क्यों कि दू कि तो क्या हो जाएगा विव उसके बाद डबल पहले लिखना है तो वन इन और थ्री आएं अब एको ई यान इन होना चाहिए तो इड्रॉप करें नहीं क्योंकि वाई आ गया और ट्रश्टी में वाई को भी वागल मानते हैं उसका नाम हो गया विव तो वन इन और थ्री आएं समझना रहा है जरू कुछ और प्रैक्टिस अब्लोग करते हैं आप प्रैक्टिस इंट्वाटेंट है कुछ क्वेस्टन और अब्लोग करें कि इससे सारा क्वेसर्ट क्लियर हो जाएगा इसको जान देखिए सारे बच्चेस का स्क्रीन शाट लें फिर अग्लोग अगला इ है कि इस की अद्क तो देखे बच्चों यह आपको देख रहा है सबसे पहले आपको पाईल चैन सटान का है पाईल चेर होग यह जो है इसे इदा सीदा आप और चेर होगा तो अब नम्रें करना है इधार से करोगे कि इदर से करोगे क्वेश मर्षटित हैं सबस्क्राइब तो अलपा बेटकल आड़ेगा आपको फालोग करना है तो नपरिंग के दर से 1,2,3,4 इधर से नपरिंग करना है तो बताएए 2 डिगरी प्रिफिक्स यहां क्या है 2 ब्रोमो 3 क्लोरो 2 ब्रोमो 3 क्लोरो 1 डिगरी प्रिफिक्स कुछ है? नो वैडवूड क्या है? वैडवूड तरफिक्स क्लोरम है, कितने कार्भन हारे? 4 ऐड़िक्स यहां होगा? तो डारेक्ट नहां बता दो क्या होगा टू ग्रोमो थ्री क्लोरो ब्यूटेन थ्री क्लोरो ब्यूटेन इसका हो गया आयोगेसी नेंड अग्जामपल बच्छों राम दीजिये जैसे जैसे कुछ कंपाउंट का हम लोग इंडिविजूल कर रहते हैं जैसे अलकेन काइप के कंपाउंट का मदूदाय के सिदें लेखते हैं तो इस टाइप कोई भी कंपाउंट हो जाएगा यह है अलकेन मलब सभी सिंगल सिंदगोंग अब इसका हमें स्क्टर बनारा है तो जितन कितना कार्बन होगा उतना कार्बन हमें मानता है तो कितना कार्बन एक दो तीन चार पाज यह कंपाउंट लिखा हुगा है इसको हम ऐसे कर देंगे यहां कार्बन है यहां कार्बन है यहां कार्बन है यहां कार्बन है यहां कार्बन CS2 यहां कार्बन CS2 और यहां कार्बन CS इसका किसी ने में पताना है तो एक दो तीन चार पाच पाच तार पन तो पैंड सभी सिंगल बॉंड से चुड़ेंगा तो क्या हो जाएगा पैंडेन हो गया ऐसे अल्कील का भुतुम कर ले जाओ गया असानी से अल्कील में क्या होगा अल्कील में डबल बोंड हो जाएगा जैसे CS3, CH, डबल बोंड, CH, इंडल बोंड, CS3 तो यहा देखिए 1, 2, 3, 4 तो इसका नाट्रा हो जाएगा ये हो जाएगा भी तुटू एल आसांसे आपको समझ जा गेगा। देखे हैं अब लोग अलकाइन का देखते हैं अलकाइन का आयो किसी नि आ आत जाम सकते हूं आसानी से आय से देखें यह अलकाइन है की नहीं है अलकाईन है लेखो टिफारओं हॉँ कार्श एलकाइन तो नम्रें कि दासे करें इत्चों पारेन चैन हाई ये 1, 2, 3, 4 ये पारेन चैन तो चार करबन तो नम्रें नम्रें कि दासे, 4 तो ब्यूरण और 1 पर क्या है आई तो ब्यूरण आइन प्याई किसी नहीं हो गया, जैसे CH3, CH, CH3, CH double bond CS2, इसका ना बताना है, तो मैं यहां और जोड़ देता हूँ, C double bond CH, इसका ना बताना है, तो double bond, double bond दोरों हो है, तो parent chain आप यह हो जाएगा, यह हो गया हमारा parent chain, नम्मरिक इदर से कि रंस है, double bond की priority जादा है, तो नम्मरिक करेंगे इदर से, 1, 2, 3, 4, 5, तो क्या हो जाएगा, 3 पर यह जुड़ा है, तो 2 ने प्रेफेक्स, 3 methyl, 3 methyl, और 5 कारवा, तो parent, 1 पर double bond, तो 1 in, और 4 पर triple bond, तो 4 iron, 1 in, 4 iron, यह जिसका आयू के सिने, तो L-K, L-Hein और L-Kine का आयू के सिने आपने सिल्खा, अल्कोहला आप कर ले जाओगे, ऐसी दिए OE के सिने लगा करके आपको करना है, सारे compound में चार ले जाओगे, एक compound आपको ध्यान देना है, एथर, एथर क्या होता है, जैसे, अगर कोई compound तुम्हें देखे, R, O, R, कि समदों क्या है, एथर, R मतलब क्या होगा, R मतलब होता है, अलकिल गूप, मतलब R की जगा पर CS3 हो सकता है, बतायल बोलेंगे, R की जगा पर C2H5 को सकता है, इसे अतायल बोलेंगे, तो अगर इस ताइप पर कोई function group दिखे, तो समझे लोगों क्या है, एथर है, तो एथर का आईपेसी नेम, आपको पता होना चाहिए, आईपेसी नेम आपको पता है, अलकॉक्सी, अलकॉक्सी अलकेन, अलकॉक्सी अलकेन, और यह जहां देगा है, जो अलकॉक्सी के रूप में लिखा जाएगा, वो इसमालर वाला पाइप होगा, इसमालर पाइप होगा, यानी छूटा वाला होगा, और जो एलकेंट रूप में लिखा जाएगा वो बिगर पाइट होगा क्या होगा बिगर पाइट तो आप आसानी से किसी भी एथर का आयू के सीने में आसानी से लिख सकते हो जैसे यादीजी बच्चों जैसे दे दिखा तो पहला कमने मता ही इसका पाइल न करुछना है तो अप अक सील्केंट लिख świ और इसको मान्य मंगी हैं तो कि दोनों से में कावन आएं तो हम दोनों को किसी को भी अल्ठोक्सी किसी को भी अल्केर मान सकते हैं तो इसका नाम हो जाएगा मिठोक्सी मेथें आयो किसी ने क्या हो जाएगा मिठोक्सी मेथें जैसे जैसे O, C, H2, C, H3 इसका तो अब इसको आपको भी ठोक्सी मानना है क्योंकि ये बड़ा वाला कारवन आपको इसको LK मानना पड़ेगा तो नम्रे का तो 1, 2 तो 1 से ठोक्सी लगा है तो इसको बोल सकते हो 1 में ठोक्सी और इगर दो कारवन आपको तो का हो जाएगा इथेड 1 में ठोक्सी इथेड हो जाएगा जैसे एक कंपाउंड आपर बताईए आप लोग CS3, O, CH, CH3, and CS3 अब बताईए वच्चों आपको आपको पारेंट जैन्सिलेट करना पड़ेगा यही नहीं किटारी के इस जमान लोग आपको पारेंट जैन्सिलेक करते समय है यहां मानना आगे बढ़ना है यह आप तुँजा यहां दंबरें करो जाएगा यहां से यास करोगे तबी सेकेट पर यह आएगा यास करोगे तबी सेकेट पर आएगा तो 1, 2, 3 और 2 पर यह ग्रुप जुड़ा हुआ है तो क्या बोलोगे बताएग तू मेथोक्सी तू मेथोक्सी और 3 कारवन है तो प्रोप और सभी सिंगलबोंट से जुड़े हैं तो एज तो टू मेथोक्सी प्रोपेन यह हो गया इथर का आईपेसी में ऐसे-आप सारी इतर का आईपेसी नयम आसानी से कर सकते हो अगर एक और इंपर्टन कंपॉंड आपके साम आपके स्लेमत भी में आता है उसका नाम है इस्टर। उसका नाम है इस्टर।Thank इस्टर। आप समझे? जैसे अगर इस थाइब का कोई भी कंपाउंड दिखे आर, सी, डवल बाउंड, ओ, औ, अ, आर तो इसको भूते हैं स्टक क्या भूते हैं स्टक स्टर का जो आयू पिएसी नेम होता है आयू पा एक नेम इसका जो भूगा वो भूगा अलकिल अल्किल इलकेनुएट इलकिल इलकेनुएट इतना देना है इलकेनुएट जो इलकिल आपने लिखा वह इस अलकिल को लिखा जारा है और वाजी कि जितने ध्युए तेदी घ्रिभात जाएंगा पर एक्जाम्पल जहां जहना बच्चों, CH3, C double bond O, O and CH3, देखो, कारवन, CO, अब यह जो फॉर्फॉर्फ पॉर्फ है, मतलब यह क्या है, इस्टा है, तो अब यह मैं थाइल, तो किया मैं थाइल लगा है, तो क्या मैं बोलूंगा, मैं थाइल, मैं थाइल इदर के ना कारव है, जैसे दूसरा एक्जाम्पल समझे लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ण में बच्चों आता आता है, C double bond O, O, C2H5, तो इसको हम लोग क्या मानेंगे बच्चों, यह हो जाएगा इथाइल, क्या हो जाएगा, इथाइल, तो इसका नाम हो जाएगा इथाइल और इदा देखो एक दो काज़ा, तो इसका नाम हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, यह क्या हो जाएग इब लुक चायए बन्टू थ्री तो प्रोपेनोड लिखेंगे टो मेथाइल pro present है नवे हैं मैंसे इस टाइट सार्य आपिसमेस जर सकते हो जैसे प्ल्क दिक इसने माँ लिख सकते हो C3 C यहां मैं लगा देता हूं B R और यहां मैं लगा देता हूं C double bond do CH double bond CS2 यह इसका हमें RBC निये मताना है तो फस्ट आप आपादो पारिल चैन्ट करके दिखाओ दो चाहब होगा सीधा सिधा यह पारिल चैन है यह पारिल चैन हो दो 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 और तुरण पाले पोजिशन पर आगया तो वन तू थ्री पोर फाइप यह नमरिंग हो गया नमरिंग के बाद यह पताए तो शुदे की प्रेफिक्स क्या होगा प्रोगों फोर ब्रोहो उसके बाद पार वां तो पैंट और वण पार है डवल ऑन तो इन और त्री पार है ड़कों कीटो ग्रुप तो इसको हम बोलते हैं और ओल्ड तो पोर रों मों पैंट वन पीन फ्री ओल पिसका यह नहीं पूरा इसको क्वेस्टन सौन कर लिजिए इसका जितना मैंने आपको बनाया हूं पूरा प्रैक्स कर लिजिए गा और आपके बुक में जितने कोईस्टन है उसको आप ट्राइ करिए ट्राइ करने के बाद अगर पूई भी दिकत हो फिर बार एक बार वीडियो देखिए दो क्वेस्टन जोर्ण करिए यह पार्ट हम पर फस्ट है करना इसकंपाउंड का इसमें दो वीडियो में और आपको बताऊंगा रियक्सरा आपको नहीं आद रहा पड़ेगा सारे रियक्सरा साथिसे आपको समझ में आ जाएंगे तो इसको आप लोग करिए प्रम लोग आग